बिहार बीजेपी की तरफ से आज विरोध किया जा रहा है दरसल ये विरोध इस बात का है कि जिस तरीके से तमाम 19 पार्टियां संसत भवन के जो नई दिल्ली में संसत भवन बनाया गया है नया उसको लेकर तमाम 19 पार्टियां जो है विरोध जता रही है वहीं आप देख सक कि बिहार विधान सभा में आज बीजेपी की तरफ से उसी विरोध का एक तरीके से उसी विरोध का जवाब देते हुए यह कहा जा रहा है कि बिहार विधान सभा का जो विस्तारित भवन है उसे जो है बनाने में नितीश कुमार उसे नितीश कुमार ने बनाया और उसके कर देखिए आज यहां पर बीजेपी ने उस शिलापट के बाहर विरोध करने का जो फैसला लिया उसके बाद यहां पर देखिए बीएंपी के जो बिहार होमगाड के जो जवान हैं उन्हें यहां बुलाया गया है अंदर इस वक्त समराच चौधरी विधान सभभवन के वो विरोध करेंगे उस शिलापट के नीचे जो नितीश कुमार ने उद्धाटन के दौरान लगवाए हैं तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि विधान सभा के भीतर जो बिहार होमगाड के जवान हैं उनका एक अच्छा खासा बल उन विधायकों को रोकने के लिए बुला दें कि बीजेपी की तरफ से जो लगातार विरोध जेडियू और आरजेडी कर रही थी उनका कहना था कि नई दिल्ली में जो सेंटरल विस्टा बनाया गया है उसका उद्घाटन प्रधान मंतीन नरेन मोदी के हाथों किया जाना जाने पर उनका विरोध था उनका कहना है क कि देश की राश्पती जो हैं वो इसका उद्घाटन करें इसे लेकर विरोध चल रहा था अब इस विरोध का जवाब बीजेपी देने के लिए उतर गई उसने अपना अपनी कमर कसली है और इस वक्त बिहार विधान सभा के भीतर बीजेपी के तमाम नेता मौजूद हैं स पके पीजेपीय आँग कोशिश करेगी और दिखाने की कोशिश करेगी जिस तरीके से बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने विस्तारित भवन का उद्घाटन किया उसी तरह देश के प्रधान मंति नरेन मोदी ने नए संसत भवन का उद्गाटन किया है इसे लेकर जो विरोध जारी है तमाम विपक्षी पार्टियों में उनका विरोध जो है वो ठीक नहीं है सहीयोग बिट्टू के साथ केशफ समन सेंग पटना